ब्राट तो यू बाई अजिलिस डाइगनोस्टिक्स तेलिकॉम रेगुलेटरी अथोरिटी ओफ इंडिया यानी ट्राई की ओर से यह नए नियम लागू किया जा रहे हैं स्कैमर्स के लिए भी अब मुश्किले बढ़ने वाली हैं यह नए नियम जब लागू हो जाएंगे तो स्कैमर्स की भी नीन दोड सकती है अगर आप Jio, Airtel, Vodafone, Idea या BSNL किसी भी कमपनी का SIM यूज़ कर रहे हैं तो यह खबर आपके लिए काफी इंपोर्टेंट है इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा नमस्कार आप देख रहें बिस तक मैं हूँ आपके साथ अर्णिमा दुवेदी ट्राई की तरफ से समय समय पर नियमों में बदलाव किया जाता है अब ट्राई ने एक और नियम को बदला है इस नियम के आने के बाद अब यूज़र्स के लिए ये जानना आसान हो जाएगा कि उसके एरिया में कौन सा नेट्वर्क अवेलिबल है ट्राई ने Jio, Airtel और V SNL जैसी टेलेकॉम कमपनिया अलग-अलग नेट्वर्क प्रोवाइड करती है जैसे 2G, 3G, 4G और कई जगों पर तो 5G नेट्वर्क भी ये कमपनिया प्रोवाइड कराती है हाला कि आपकी लोकेशन बदलने के साथ-साथ नेट्वर्क भी बदल जाता है इसका मतलब यह है क टेलेकॉम कमपनिया जगा बदलते ही नेट्वर्क भी चेंज कर सकती है ऐसे में आप चेक कर सकते हैं यह नया नियम आने के बाद कि आपके फोन में कौन सा नेट्वर्क कनेक्टिद है ट्राइ के मताबिक सिम कार्ड यूजर्स टेलेकॉम कमपनियों की वेब साइट पर जाकर अपने एरिया में नेट्वर्क की उपलब्धता चेक कर सकते हैं नेट्वर्क की अवेलिबिलिटी चेक कर सकते हैं उधारन के लिए आप एक जियो यूजर है तो जियो की ओफीशल साइट पर जाएं और वहां अपनी लोकेशन एंटर करें जिसके बाद आपको यह जानकारी मिल सकेगी कि आपके शेत्र में फाइव जी नेट्वर्क जियो प्रोवाइट करा रहा है या नहीं ऐसे ही आप दूसरे नेट्वर्क पर भी जाएंगे और उनके ऑफीशल साइट पर जाकरके अब आप यह चेक कर सकते हैं कि आपके शेत्र में कौन सा नेट्वर्क कौन सी सर्विस प्रोवाइट कर रहा है इसका सबसे बड़ा फाइदा उन यूजर्स को होगा जो अपना नंबर किसी दूसरी टेलेकॉम कंपनी में पोर्ट कराना चाहते हैं ऐसे यूजर सिस्टम के पूरी तरह से लागू होने पर स्पामर्स पर अब कंट्रोल किया जा सकेगा तेलेकॉम कंपनियों को आदेश दिया गया है कि वो स्पाम कॉल्स और मेसेज़स को पहले ही स्पाम लिस्ट में डाल दें जिससे यूजर्स ठगी के शिकार ना हो सके यह सब कुछ न स्पाम मेसेज़स और फ्रोड कॉल्स की समस्या काफी बढ़ चुकी है काफी यूजर्स इससे परिशान हैं ओनलाइन ठगी के मामले भी बढ़ रहे हैं इनी सब को ध्यान में रखते हुए देखते हुए ट्राइ ने अब नए रूल लागू किये तो यह एक सक्त कदम भी इ पता चलेगा लेकिन आपकी क्या राए है कि आप स्पाम मेसेज और फ्रोड कॉल्स की समस्या से परिशान है और आपको लगता है कि ट्राइक इस स्टेप के बाद यह समस्या कम हो सकती है कमेंट करके आप अपनी राइस जरूर बताइएगा हमें इस रिपोर्ट पर और अग राइब चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब मार्केट आउटलूक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत बाद इस प्रेमियम सब्स्क्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, बोल्ट और प्लाटिन, जिनके किन हमें में ओट.